दोफ तो क्या हो जब आपको एक रात के लिए कबरिस्तान में रुकना पड़ जाए ऐसा ही हुआ इस वीडियो वाले इनसान के साथ जब उसे एक कबरिस्तान में सिक्योर्टी गार्ड की नोकरी मिली चलो देखते हैं उसके साथ क्या हुआ सिक्योर्टी गार्ड को कहीं से खट-कटाने की आवाज आती है जब वो उस कमरे की तरफ जाता है तो उसे बच्चों के हसने और उनका हाथ खिड़की पर दिखाई देता है लेकिन अंदर कोई नहीं होता ये वाक्या होने के बाद इस सिक्योर्टी गार्ड ने तुरंत उस जगह से रिजाइन दे दिया दोस्तो अगर आप सिक्योर्टी गार्ड की जगह होते तो आप क्या करते क्या आप ऐसी जगह पर रुकना पसंद करते दोस्तो ये वीडियो एक tik tocker ने अपने अकाउंट पर अपलोड किया है इस वीडियो में यह छोटा लटका पिछले 5 मिनट से अपने कमरे में किसी से बाते कर रहा था जब उसके डैड उस से पूछते हैं कि वो किस से बात कर रहा था तो वो अपने कमरे के कोनी की तरफ इशारा करता है और बताता है वहाँ पर एक इनसान है जो की फंदे पर लटका हुआ है और वो ये भी बताता है कि ये रात को उससे जगडा भी करता है चलो एक बार वीडियो देख लेते हैं और रिली ये वहाँ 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 दोस्तों जब उसका डैड उससे उसकी ड्रोइंग के बारे में पूछता है वो बताता है कि ये ड्रोइंग उसके कमरे की है और वो अपनी ड्रोइंग में फंदे पर लटके इनसान की पिक्चर बनाता है जिससे उसका डैड काफी डर जाता है दोस्तों अगले दिन वो लटका फिर से अपनी कमरे में उसी धोस से बात कर रहा होता है जो कि उसे बार बार उसके कमरे में फंदे पर लटका वा दिखाई देता है चोलो एक बर ये वीडियो भी देख लेते हैं उस लड़के की ऐसी बात सुनकर उसका पिता काफी डर जाता है और वो उस बच्चे के कमरे में CCTV कैमरा लगवा देता है और उस रात कुछ ऐसा होता है जिसको देखने के बाद उसके पिता का खून बिलकुल जम जाता है चलो देखते हैं इसकार अवा है नब को इसकार अवा है दोस्तो फुटेज देखने से पहले लड़के का पिता समझता था कि उसके बेटे का कोई imaginary friend है लेकिन ये वीडियो देखने के बाद उसे भी यकीन हो गया कि कोई तो अंजान शक्ति है जो उसके लड़के के कमरे में है दोस्तो आपको क्या लगता है क्या सच में इस कमरे में कोई भूत था जिससे ये लड़का बाते करता था दोस्तो शुरुवात में देखने पर ये एक आम सा वीडियो लगता है जिसमें एक महिला अपने बच्चे के साथ अपने घर के तरफ जाती है और काफी आसानी से अपने घर के अंदर चली जाती है लेकिन उसके बाद जो होता है वो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कर दो जाती है दोस्तों शुकर है कि इस औरत के अंदर जाते ही ये दरवाजा लोग हो जाता है नहीं तो आप सोच सकते हैं कि ये इनसान कितने गिनोने काम थे जो इस महिला और उसके बच्चे के साथ कर सकता था ये वीडियो देखने के बाद यकीन हो गया कि लोग अपने घर में भी शुरुक्षित नहीं है